अयोध्या से बड़ी खबर, जहाँ पर नृत्य गोपाल दास को ट्रस्ट में नहीं मिली जगह। श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट में अध्यक्ष पद मिलने की चर्चा नृत्य गोपाल दास को लेकर चल रही थी, लेकिन अब ये तमाम चर्चाएँ खारिज हो गई हैं। उम्र को देखते हुए जिम्मेदारियों से मुक्त रखा गया है। तो आपको बता दें कि जिस तरह से अयोध्या में राम मंदिर को लेकर बड़ा ऐलान ट्रस्ट को लेकर पीएम मोदी ने किया, उसके बाद ये कयास लग रहे थे कि नृत्य गोपाल दास को अध्यक्ष जो है वो ट्रस्ट का बनाया जा सकता है, लेकिन अब उम्र का हवाला देते हुए उन्हें जिम्मेदारियों से मुक्त रखा गया और इस ट्रस्ट में उन्हें जगह नहीं दी गई है। तो आपको ये बड़ी खबर, हम अयोध्या से जुड़े हैं। तो ट्रस्ट के ऐलान के साथ ही कई तरह के नाम जो हैं वो रेस में देखने को मिल रहे थे, जिसमें नृत्य गोपाल दास का नाम भी सामने चल रहा था, लेकिन अब यहाँ पर ये खबर हमें मिल रही है। तो अयोध्या से बड़ी खबर आपको दे रहे हैं कि ट्रस्ट में नृत्य गोपाल दास को जगह नहीं मिली है। तो उम्र का हवाला यहाँ पर दिया गया है, उम्र दराज होने के चलते उनको जिम्मेदारियों से मुक्त रखा गया है। तो ये बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं। तो पीएम मोदी ने हाल ही में ट्रस्ट को लेकर बड़ा ऐलान किया कि सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के मुताबिक ट्रस्ट जो है वो बना लिया गया है और उसके बाद से ही जो अध्यक्ष पद के लिए रेस थी वो शुरू हो गई थी, जिसमें उम्मीद जताई जा रही थी कि नृत्य गोपाल दास अध्यक्ष बनेंगे, लेकिन अब उम्र का हवाला देते हुए उनको इन तमाम जिम्मेदारियों से मुक्त किया गया है। तो अयोध्या में भगवान श्री राम के मंदिर निर्माण के लिए ट्रस्ट के गठन की घोषणा पीएम मोदी ने लोकसभा में की थी, जिसके बाद ये कयास लग रहे थे कि नृत्य गोपाल दास को अध्यक्ष बनाया जा सकता है।